कोई बोलता है haunted है असीरगढ़ का किला, तो कोई कहता है कि असीरगढ़ के किले में आता है अश्वत्थामा। बहुत से न्यूज़ चैनल ने भी किया है इसे कवर। शाम के पाँच बजे के बाद कोई नहीं जा सकता किले पर। यहाँ पर कौन सा मंदिर है जिसमें फूल चढ़ाता है अश्वत्थामा। ऐसी बहुत सी बातें किए जाने वाले इस किले पर हम आज जाएंगे, तो बस बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। सफर असीरगढ़ की। ये किला कहाँ पर है? बुरहानपुर से बीस किलोमीटर दूर मध्य प्रदेश में स्थित ये किला है। आप कैसे जा सकते हो उसका मैं आपके लिए मैप का एक फ़ोटो यहाँ पे बीच में डाल दूंगा कहीं पे, तो आप देख लेना। आपके मन में कई सारे सवाल आ रहे होंगे कि किले पर जाने के लिए हमें चढ़ना होगा क्या? आपको किले पर जाने के लिए चढ़ना नहीं होगा, आप सीधा गाड़ी लेके वहाँ तक जा सकते हो। टू व्हीलर भी चली जाती है, फोर व्हीलर भी चली जाती है। आप रोड देख सकते हो, रोड अच्छा बनाया हुआ है, लेकिन आपको किले पर जाने के बाद चलना होगा, उसको घूमने के लिए आपको चलना होगा। इस किले की ऊंचाई दो सौ उनसठ मीटर्स है और इसकी height सात सौ एक metres from the sea level है। असीरगढ़ का किला ऐसा माना जाता है कि महाभारत में उल्लेखित अश्वत्थामा गिरी यही किला है। ऐतिहासिक शास्त्रों के अनुसार नौवीं सदी से बारहवीं सदी तक यहाँ पर टक राजपूतों का शासन था। सन बारह सौ पंचानवे में दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने दक्खन अभियान से लौटते समय इस किले पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद आशा अहिर ने किले पर शासन किया। यह किला पंद्रहवीं सदी से फारूकी राजवंश के अधिकार में था। मुगल सम्राट अकबर ने सोलहवीं सदी में इस किले को अपने अधीन कर मुगलों को दक्षिण भारत के रास्ते खुले कर दिए। मुगलों के पतन के बाद इस किले पर निजाम, पेशवा, सिंधी और होलकरों का शासन रहा। उन्नीस सौ चार में किले को जनरल डाफ्टन ने अंग्रेजी छावनी में बदल दिया। और ये है वो महादेव का मंदिर जहाँ पर अश्वत्थामा आते हैं ऐसा कहा जाता है। तो अभी हम आपको अंदर लेके चलते हैं।
ये जो आप देख रहे हो ऐसे बहुत सी चीज़ें यहाँ पे बंद की गई है और कहीं कहीं पर कुछ दीवारें गिरी हुई है, उसी की वजह से बंद की गई है। तो ये वो जगह है जहाँ पर अश्वत्थामा आता है और फूल चढ़ाता है, ऐसा कहा जाता है। इसमें से जो पीले कलर के फूल है ये वो चढ़ाता है, ऐसा बोला जाता है। सच क्या है कोई नहीं जानता।